हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि कैसे हम बीवीएन स्कूल की ऐप को यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये वीडियो टीचर्स के लिए है और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से टीचर्स यूटिलाइज़ कर सकते हैं बीवीएन स्कूल की ऐप को। तो सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में ऐप को सर्च करना होगा। आप प्ले स्टोर के सर्च के ऑप्शन में जाकर बीवीएन स्कूल लिखकर आप सर्च करें। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो फोर्थ ऐप है हमारी, वो बीवीएन स्कूल के लोगो भी वहाँ पर लगा हुआ है। बहुत ही इजी है हमारे लिए पहचानना उसको। आप उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करें और इंस्टॉल करने के बाद ऑप्शन आएगा ओपन का और आप उसको ओपन पर क्लिक करें। यहाँ पर टीचर्स के लिए एक particular password and user ID दी जाएगी। उस यूज़र आईडी और पासवर्ड को इनपुट करने के बाद आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आएगी और इसके बाद जो हमारा लेफ्ट मोस्ट लेफ्ट में अपर मोस्ट जो हमारे यहाँ ऑप्शंस के लिए एक आइकन दिया हुआ है, इसको क्लिक करने के बाद आप यहाँ जाएंगे स्टूडेंट स्टूडेंट मैनेजमेंट में। स्टूडेंट मैनेजमेंट को क्लिक करने के बाद थोड़े टाइम के बाद ही यहाँ पर आप क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी क्लासेस अभी आपको दिख रही हैं, बट जब आप as a teacher user ID और पासवर्ड अपना इनपुट करोगे तो उसमें लिमिटेड क्लासेस जिनमें आप जनरली पढ़ाते हैं वही क्लासेस आपके सामने होंगी और उनमें से कोई भी एक क्लास आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर टेंथ भी सिलेक्ट किया और उसके बाद हो सकता है कि आपको सब्जेक्ट भी सिलेक्ट करना पड़े तो आप यहाँ से सब्जेक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं और इस तरीके से पूरा डाटा उस क्लास के बच्चों का आपके सामने होगा। यहाँ से आप उन बच्चों का डेटा देख सकते हैं। यहाँ से आप मोबाइल नंबर देख सकते हैं, ये मोबाइल नंबर्स हैं, बच्चे का ये नेम है और ये ही नहीं, यहाँ पर बच्चे की यूज़र आईडी भी दी हुई है। आप देख सकते हैं कि जो यूज़र आईडी है ये यूज़र आईडी है, user name, this is user name. तो यूज़र नेम, सभी user names generally three and three six alphabets के हैं, सभी अल्फ़ाबेट्स स्मॉल में बने हुए हैं और जिसका नेम सिक्स से स्मॉल है, सिक्स से कम अल्फ़ाबेट्स का है, वहाँ पर देखिए रेनू यहाँ पर नेम है, तो यहाँ पर केवल रेनू ही उसका यूज़र नेम है। तो इससे हमें पता चलता है कि जो हमारे स्टूडेंट्स का नेम है उसके फर्स्ट सिक्स अल्फ़ाबेट ही उसका यूज़र नेम है।
और उस जिसमें नेम में कहीं ना कहीं सिक्स से कम अल्फ़ाबेट्स हैं तो उसका जो यूज़र नेम है वो सेम नेम ही है और कुछ आपको ऐड नहीं करना है। इसके अलावा जो पासवर्ड है वो यहाँ पर रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है स्टूडेंट का वो पासवर्ड है और इस तरीके से बहुत ही जर्नल हो जाएगा हमारे लिए, बहुत ही इजी हो जाएगा किसी भी स्टूडेंट को उसकी यूज़र आईडी, यूज़र नेम और पासवर्ड बताना। हम कह सकते हैं उससे कि आपका नेम ही स्मॉल लेटर्स में आपका यूज़र नेम है और जो आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर रजिस्टर्ड है वो आपका पासवर्ड है। बस कुछ स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम हो सकती है तो वो हो सकती है कि उनका मोबाइल नंबर यहाँ पर कौन सा रजिस्टर्ड है, तो आप यहाँ से इजीली देख सकते हैं कि कौन सा मोबाइल नंबर के स्टूडेंट का है। ये मोबाइल नंबर का डेटा स्टूडेंट्स को कॉल करने के लिए भी आपके लिए बहुत यूटिलाइज किया जा सकता है और बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। आप स्टूडेंट्स को यहाँ से मोबाइल नंबर देखकर उन्हें कॉल करें, उनसे इस ऐप को इंस्टॉल कर, करने के लिए कहें ताकि वो स्कूल के साथ कनेक्ट हो जाएं। और इस ऐप के थ्रू बहुत सारे ऑनलाइन क्लासेस के लेक्चर्स और बहुत एक अलग तरीके से प्लान्ड वे में ऑनलाइन क्लासेस दी जाएंगी इन फ्यूचर स्टूडेंट्स को। तो इसके लिए सभी स्टूडेंट्स इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। इजी, बहुत ही इजी है इसको इंस्टॉल करना। प्ले स्टोर में जाके सर्च ऑप्शन में उन्हें BVN school app जाकर सर्च करना है। उसके बाद बीवीएन स्कूल का लोगो उन्हें दिख जाएगा। इंस्टॉल करने के बाद स्टूडेंट्स के लिए भी उन्हें यूज़र नेम और आईडी, यूज़र नेम और पासवर्ड उन्हें इनपुट करना है। आफ्टर that वो अपनी क्लास पर्टिकुलर सेक्शन जो यहाँ से हमने उनको दिया हुआ है इस ऐप में, वो उसको एक्सेस कर पाएंगे, उसके डेटा को एक्सेस कर पाएंगे और वो सारी चीज़ें देख पाएंगे। तो इस तरीके से टीचर्स इस पर्टिकुलर ऐप को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई क्लास में स्टडी मटेरियल अगर हमें भेजना है तो स्टडी मटेरियल का यहाँ पे ऑप्शन है। आप स्टडी मटेरियल को क्लिक करेंगे तो इस तरीके से थोड़ी देर में एक स्क्रीन ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से आप क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं। <coughs> आफ्टर that आप सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद ये बहुत सारा डेटा इस तरीके से आ गया है। और आप यहाँ से जो भी आपको स्टडी मटेरियल भेजना है, यहाँ ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद, ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको ये इस तरीके से स्क्रीन आपके सामने हो जाएगा। ये एक स्क्रीन हमारे पास आएगी, इसमें क्लास आप सिलेक्ट कर सकते हैं। नाइन्थ ऑल क्लास का एक ग्रुप बना हुआ है जिसमें नाइन्थ क्लास के सारे सेक्शंस को एक बार में ही आप आ, सारा वर्क भेज पाएंगे। इससे कहीं ना कहीं हमारी वर्किंग एफिशिएंसी बढ़ जाएगी और टाइम बहुत कम कंज्यूम होगा, क्योंकि all the ninth class sections will get the same work which are you you are sending through this time. Okay, you can select the subject also.
आप यहाँ से सब्जेक्ट भी सिलेक्ट कर पाएंगे। अभी कोई टेक्निकल प्रॉब्लम रही है। Let me select it again, let me select it again, let it is 11 science A, and now subjects are here like physics. You can put up the title and description also here. आपकी कोई पीडीएफ फाइल या इमेज फाइल आपके फ़ोन में है तो आप उसको यहाँ पे, अ, क्लिक करने के बाद वहाँ एक्सेस कर सकते हैं। कोई लिंक आपको भेजना है गूगल ड्राइव का तो वो यहाँ से आप भेज सकते हैं। और इस प्रकार यहाँ पर कोई और भी लिंक आपको भेजना है तो डिस्क्रिप्शन में आप भेज सकते हैं। कोई यूट्यूब वीडियो का लिंक या कुछ भी आपको ऐसा सेंड करना है तो आप वो कर सकते हैं। और एंड में आप सबमिट कर देंगे, सबमिट करने के बाद वो चला जाएगा। तो इस तरीके से आप स्टडी मटेरियल स्टूडेंट्स के लिए सेंड कर पाएंगे इस ऐप के थ्रू। क्विज भी इसके थ्रू कराई जा सकती हैं, उसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा। अटेंडेंस मैनेजमेंट हम टीचर्स को पहले ही बता चुके हैं। और इसके अलावा लाइव क्लासेस के लिए भी आप यहाँ से एक लिंक, जो कि जनरली जूम ऐप का लिंक रहेगा, वो आप सेंड कर सकते हैं। Twelfth science A, and let me choose the subject also. Subject is, this is X twelfth science A. Okay, this is twelfth science A. दो ट्वेल्थ साइंस ए दो यहाँ पर आपको दिख रही हैं। अभी इसमें जो एक्स जो कि हमारी ट्वेल्थ साइंस है या अभी एग्जाम्स नहीं दे पाई है, वो भी इसमें एक्स ट्वेल्थ साइंस ए के नाम से एडेड है। उन स्टूडेंट से भी हम यहाँ से जुड़ सकते हैं और, अ, उनके सब्जेक्ट्स हम यहाँ पर, अ, अब हम यहाँ पर ट्वेल्थ साइंस ए के लिए कोई भी सब्जेक्ट यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। और लाइव क्लासेस के लिए हम यहाँ ऐड पर क्लिक करेंगे। आप डायरेक्ट भी ऐड पर क्लिक करके यहाँ पहुँच सकते हैं। Tenth B, and let me select the subject for the class. It may take some time. Then we can select the subject like science. We can put up a date here, third, title, you can put up any title.
एंड now zoom का अगर आपको लिंक भेजना है तो यहाँ भेज सकते हैं। यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, साइंस ऑनलाइन क्लास। <coughs> यहाँ पर आप लिंक जो भी आपका है जूम ऐप से उसे आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। कोई पासवर्ड आपने बनाया है तो उसको आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। मीटिंग आईडी भी आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं और इसके बाद सबमिट करने पर ये लिंक सभी टेंथ बी के स्टूडेंट्स के पास पहुँच जाएगा। और बहुत ही जल्दी कोशिश की जाएगी कि टेंथ ऑल क्लासेस के लिए ये सब्जेक्ट वाइज प्रॉपर तरीके से चल पाए और लाइव क्लासेस के लिंक भी आप इससे भेज पाएंगे। इस ऐप को स्टूडेंट्स तक पहुंचाने के बाद हमारे लिए बहुत इजी हो जाता है, क्योंकि फिर हमें स्टूडेंट्स को व्हाट्सएप की तरह बार-बार ऐड करने की या डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। स्टूडेंट्स किसी भी मोबाइल में इस ऐप को इंस्टॉल करके कनेक्ट हो जाएंगे, चाहे वो किसी भी नंबर के मोबाइल फ़ोन पर उसे यूज़ कर रहे हैं। बस उन्हें अपना यूज़र नेम और पा-, पासवर्ड ठीक से इसमें फिलअप करना है एंड इसके बाद वो ऐसा कर पाएंगे। यहाँ पर वीडियो लेक्चर्स के लिए भी ऑप्शन है। वीडियो लेक्चर में डायरेक्ट आप ऐड पर जा सकते हैं, ये किसी के लिए भी डायरेक्ट आप ऐड पर जा सकते हैं। क्लास यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं लाइक सिक्स ओ, और इसके बाद यहाँ से कोई सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया, टाइटल्स वगैरह लगा के। यूट्यूब का अगर आप लिंक भेज रहे हैं तो यहाँ पर इस जगह पे आप उसको पेस्ट कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ, यहाँ पे इंटर द लिंक, यहाँ पे आप लिंक को पेस्ट कर सकते हैं। इसमें टाइटल लिख सकते हैं उस वीडियो का, यहाँ पे कोई और डिस्क्रिप्शन के तौर पे आपको कुछ लिखना है तो वो भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं और इसके बाद आप सबमिट करेंगे तो ये उस पर्टिकुलर क्लास में चला जाएगा। बहुत इजी है ये ऐप यूज़ करना, क्योंकि आ, हमें ऑप्शन से ही पता चल जाता है वेरी इजीली कि क्या होना है इससे। सर्कुलर्स भी एक पर्टिकुलर मैसेजेस हैं जो हम स्टूडेंट्स को भेज सकते हैं और इससे पहले एक असाइनमेंट ऑप्शन आया हुआ है असाइनमेंट का, तो आइए इसको भी हम अप्लाई करके देखते हैं। ऐड के ऑप्शन पर आप जाकर क्लास यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद आफ्टर that आप स-, एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, टाइटल, डिस्क्रिप्शन एंड असाइनमेंट की सबमिशन डेट आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप इसको पीडीएफ फॉर्मेट में डालना चाहते हैं तो पीडीएफ पर क्लिक करेंगे और इमेज फॉर्मेट में है तो इमेज में करेंगे। <coughs> तो इस तरीके से आप असाइनमेंट के लिए भी, अ, स्टूडेंट्स तक पहुंचा पाएंगे, इस ऐप को यूज़ कर पाएंगे असाइनमेंट के लिए। और बेसिकली ये ही ऑप्शंस हमें यूज़ करने हैं। तो मैं आ, कहना चाहूँगा, रिक्वेस्ट करना चाहूँगा अपने सभी स्टाफ मेंबर से कि जो भी क्लासेस की इंचार्जशिप उनको दी गई है, उस क्लास की इंचार्जशिप के को संभालते हुए उन सभी स्टूडेंट्स के पास कॉल की जाए कि वो इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। सेकेंडली, वो अपनी न्यू क्लास की बुक्स को परचेज़ कर लें, मैनेज कर लें। न्यू बुक्स लेना कोई ज़रूरी नहीं है, वो कहीं ना कहीं पुरानी बुक्स भी मैनेज कर सकते हैं किसी अपने नेबरहुड में कहीं किसी से। और उसके अलावा वो डेली बेसिस पर पढ़ना स्टार्ट करें। बहुत ही जल्दी उनका ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट कर दी जाएंगी और आप सभी स्टूडेंट्स को मोटिवेट करें ताकि वो कहीं ना कहीं फोकस्ड हो जाएं। और एक मैसेज सभी स्टूडेंट्स को ज़रूर दें कि इस टाइम में इस टाइम में जो सबसे पहली प्रायोरिटी है हम सब की, वो है कोरोना से बचाव। हम सबको कोरोना से बचना है। कोरोना बहुत ज़्यादा फेटल हो चुका है, बहुत डेंजरस है लाइफ के लिए और बहुत सारी डेथ्स की न्यूज़ हमें आजकल मिल रही है अपने आस पड़ोस के गांवों से भी और कस्बों से भी। तो हमें कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को मोटिवेट करना है कि आपको इस कोरोना से बचकर रहना है। पहली प्रायोरिटी हमारी यही है, जिसकी वजह से हमारी एजुकेशन भी नहीं चल पा रही है। तो कहीं ना कहीं सबसे पहला टारगेट सभी स्टूडेंट्स का, सभी टीचर्स का, सभी पेरेंट्स का यही हो कि अपना बचाव कोरोना से किया जाए और उसके बाद कोशिश रहे कि हम स्टडीज़ को, अपनी स्टडीज़ को प्रॉपरली चला पाएँ, थोड़ा बहुत रोज़ाना पढ़ते रहें ताकि एक रेगुलरिटी बनी रहे। Thank you, thank you everyone.